जी नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, स्वागत है आपका teachers adda 247 के यूट्यूब चैनल पे। देखिए आपको पता है DSSSB 2024 के लिए फॉर्म्स जो है वो आ चुके हैं और इस फॉर्म को वैसे तो जो भी इन्फॉर्मेशन है वो ऑलरेडी आपको दी जा चुकी है, पर एक छोटी सी बात है जिसको लेकर थोड़ा सा बच्चों में कन्फ्यूजन रहता है। मैं उस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए आपके पास इस वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है और वो कन्फ्यूजन है CTET की एलिजिबिलिटी और उसके मार्क्स के रिगार्डिंग। ठीक, सबसे पहली बात तो आप ये समझ लीजिए कि आप अगर DSSSB में कोई भी फॉर्म आप भर रहे हैं, ठीक है, जैसा कि मैंने एक और वीडियो बना रखी थी, यहाँ पर मैं सिंपल बात कर रहा हूँ पीआरटी, टीजीटी और पीजीटी की, मैं बाकी किसी और पोस्ट की बात नहीं कर रहा, मैं पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी की बात कर रहा हूँ। तो आपको DSSSB में CTET जो होता है वो पीआरटी भरते समय पेपर वन चाहिए होता है, क्लियर आपका होना चाहिए, और टीजीटी भरते समय आपका पेपर टू क्लियर होना चाहिए। ठीक, अगर आप मैथ्स या साइंस से दे रहे हैं, टीजीटी मैथ्स या टीजीटी साइंस दे रहे हैं, तो आपका paper two maths science clear होना चाहिए, और अगर आप पेपर टू एसएसटी दे रहे हैं तो आपका पेपर टू एसएसटी क्लियर होना चाहिए। पहली बात तो ये है। पीजीटी में आपको CTET की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, पीजीटी में आपको CTET की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, तो ये तो हो गई पहली बात। दूसरी बात जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि CTET में कितने मार्क्स वाला फॉर्म भर सकता है, उसके लिए आप इस चार्ट से अपनी कंफ्यूजन को दूर कर सकते हैं। देखिए सिंपल सी बात है, जो बच्चे दिल्ली बेस्ड कैंडिडेट हैं, मतलब जिनका दिल्ली ही बॉर्न अप ब्रॉटअप है, यानी जो दिल्ली में रह रहे हैं, जिनके पास दिल्ली का रिसाइड है, दिल्ली का आपका निवास स्थान है, आपके पास उसका प्रमाण है, तो अगर आप दिल्ली के कैंडिडेट हैं तो आपको जनरल कैटेगरी में 90 मार्क्स चाहिए, ओबीसी कैटेगरी में 82 मार्क्स चाहिए और एससी एसटी कैटेगरी में आपको 82 मार्क्स चाहिए। प्रॉब्लम कहाँ आती है? प्रॉब्लम आती है आउटसाइड कैंडिडेट के CTET मार्क्स को लेकर, और उसमें सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि दिल्ली के अंदर DSSSB में टीचिंग एग्जाम में पूरे भारत से कोई भी फॉर्म को भर सकता है। ठीक है, दूसरी बात, अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी में आ रहे हैं तो आपको कितने मार्क्स चाहिए? 92, सॉरी 90 ही चाहिए आपको। अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से हैं तो आपको 82 मार्क्स चाहिए। प्रॉब्लम आती है ओबीसी कैटेगरी में, तो जो बच्चे ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनको सबसे पहले दिल्ली में ओबीसी लिस्ट चेक करनी पड़ेगी। अगर वो दिल्ली में भी ओबीसी में आते हैं, जिसके लिए तरीका उसके अंदर कुछ नियम कानून है, अगर आप दिल्ली में भी ओबीसी में आते हैं तो आप 82 नंबर आपका CTET में है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन अगर आप दिल्ली में ओबीसी नहीं आते हैं, आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो कैटेगरी दिल्ली की ओबीसी लिस्ट में नहीं आती है, तो ऐसे स्टूडेंट को दिल्ली के अंदर अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर क्या किया जाता है, ट्रीट किया जाता है, तो आपका 90 मार्क्स होना चाहिए। अब इसको एक एग्जाम्पल से समझ लीजिए। सपोज कीजिए कि कोई ए नाम का बच्चा है जो यूपी से बिलोंग करता है और यूपी में वो ओबीसी है और उसके सीटेट में मार्क्स हैं 82। अब DSSSB का फॉर्म आया, तो क्या ये बच्चा DSSSB में एलिजिबल होगा? तो सबसे पहले इस ए बच्चे, जो ए नाम का बच्चा है, उसे DSSSB में दिल्ली की ओबीसी लिस्ट चेक करनी पड़ेगी। ठीक, अगर वो इस लिस्ट में नहीं है तो वो ऐसे में अनरिजर्व कैटेगरी का हो जाएगा और उसे फिर कितने मार्क्स चाहिए होंगे, 90, क्योंकि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए कितने नंबर चाहिए, 90 चाहिए। तो अगर आप कोई आउटसाइड कैंडिडेट हैं और आप दिल्ली में फॉर्म भरना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको ओबीसी क्राइटेरिया को देखना पड़ेगा कि आप उसे फुलफिल कर रहे हैं कि नहीं। उसके बाद आपको ये लिस्ट चेक करनी पड़ेगी कि आप ओबीसी लिस्ट में शामिल हैं या नहीं है। ऐसे में 80% बच्चे ऐसे होते हैं बाहर के जो दिल्ली में अनरिजर्व कैटेगरी में ही आते हैं और उनको फिर CTET में क्या चाहिए होता है, 90 मार्क्स चाहिए होता है। ठीक है, क्योंकि फाइनल डॉक्यूमेंटेशन के समय अगर ये चीज़ नहीं होगी तो आप भले ही सेलेक्ट हो जाएं, आपको फिर सेलेक्ट नहीं किया जाएगा। तो ये थी CTET की रिक्वायरमेंट की लिस्ट। अगर अभी भी आपको कोई डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं आपको आपका डाउट ज़रूर सॉल्व करके दूंगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा अपना। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।